लड़कियां कुछ भी कर सकती है वो ना किसी की मौताज है और ना ही बे सहारा जिया इस वक्त आप देख रहा है वोईजोपैम भी मैं आपके साथ सिम्रण चले देखते हैं इस खास कबर को दुनिया भर की लड़कियों को प्रेणना देने के मामले में एक और नाम जुड़ गया है वो नाम है हर्दा गल दिपिका का इनकी होसले की कहानियां को चुकाएगी भी रोमाच्चत भी करेगी और प्रेणना भी देगी जब एक बेटी अचानक गयब हो जाय तो मा के मन में क्या-क्या संधे पैदा होते हैं सोचा भी नहीं जा सकता दिपिका के मा के मन में भी साल बर तरड़़ा के सवाल पूझते रहें लेकिन मा को ये भरोसा नहीं था कि उनकी बेटी एक साल बार मिलेगी जरूर लेकिन कुछ बड़ा हासिल कर तरिसल जीले से एक वर्ष पहले कुम हुई दिपिका को पुलीस दिल्ली से खोचकर हर्दा ले आई सिविल थाना शेतर के रहने वाली दिपिका पढ़ाई के लिए घर छोड़ कर दिल्ली चले गई थी परिजन दिपिका की शादी करना चाहते थे लेकिन पढ़ने की ख्वाहिश में दिपिका ने घर छोड़ दिया उसने दिल्ली चाकर जोरदार पड़ाय की और दिल्ली पुलिस का एक्जाम क्लियर कर लिया दिपिका ने बताया कि उसके जाने के बाद परिजनों को कई प्रकार की बातें सुननी पड़ रही थी इसलिए उसने घर आने का फैसला किया पहले जनों से उसने पहले बचन लिया कि वो उसके पड़ाई नहीं रोकेंगे उसके बाद वो हरदाई तो ये थी हमारे इस वक्त के खास ख़बर और इसी तरह कि हर छोटी से बड़ी ख़बरे चाहने के लिए बने रही हमारे साथ Voice of MP पर नमशकार